Hello friends, welcome to you my YouTube channel railway Gyan. Friends, आज हम बात कर रहे हैं South Western Railway Bangalore division में senior publicity inspector level six में आता है, जनरल एडमिन डिपार्टमेंट। इसका एग्ज़ाम हुआ था आठ मई 2024 को और इसमें टोटल 110 क्वेश्चन थे। और मैं बता दूं, मुंबई डिवीज़न में भी senior publicity inspector level five का नोटिफिकेशन निकला था और उसका एग्ज़ाम डेट भी आ गया है, शायद जून में है। तो दोस्तों, अगर आप एग्ज़ाम देने वाले हैं तो ये वीडियो ज़रूर देखें, आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, इंटरनेट के संदर्भ में यूआरएल का क्या अर्थ है? तो फ्रेंड्स, इसका आंसर होगा universal resource locator. Option A is the correct answer. Next question second number देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम का उदाहरण है? तो इसका आंसर हो जाएगा लिनक्स, लिनक्स। ओके, इसके बाद थ्री नंबर क्वेश्चन, पीडीएफ का फुल फॉर्म। तो इसका आंसर हो जाएगा portable document format. Option A is the correct answer. Next question fourth number देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर वायरस का एक प्रकार नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा friends firewall. Fifth number question देखते हैं, एच टी एम एल का full form hyper text markup language. Six number question देखते हैं फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर मेमोरी का एक प्रकार नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा CPU, central processing unit. Seventh number question, computer hardware के संदर्भ में आर ए एम का फुल फॉर्म। तो random access memory. Option A is the correct answer. Next question eight number देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर नेटवर्क का एक प्रकार नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा सीपीयू, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। इसके बाद नाइन्थ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा Microsoft Word. Tenth number question, निम्नलिखित में से कौन सी क्लाउड कंप्यूटिंग की विशेषता है? तो इसका आंसर हो जाएगा इंटरनेट पर कंप्यूटिंग संसाधनों तक ऑन डिमांड पहुंच। इसके बाद एलेवेंथ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, भारत सरकार के प्रोटोकॉल के अनुसार यदि प्रधानमंत्री को किसी आधिकारिक समारोह के लिए आमंत्रित किया जाता है तो सही विकल्प चुनें। तो इसका आंसर हो जाएगा राज्यपाल, उपराज्यपाल, राज्य केंद्र शासित प्रदेश के राज्यपाल को आमंत्रित किया जाना चाहिए। इसके बाद ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, भारत में प्रकाशित समाचार पत्रों को पंजीकरण प्रमाण पत्र कौन जारी करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा भारत के समाचार पत्रों के रजिस्ट्रार। इसके बाद तेरह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन जनसंपर्क में अर्जित मीडिया का उदाहरण है? तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, किसी कंपनी के उत्पाद लॉन्च के बारे में समाचार कवरेज। इसके बाद चौदह नंबर क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, भारत में रेलवे ट्रैक के निर्माण और रख रखाव के लिए कौन सी संस्था जिम्मेदार है? तो इसका आंसर हो जाएगा भारतीय रेलवे इंजीनियरिंग विभाग। इसके बाद पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन सा एक सफल जनसंपर्क अभियान का प्रमुख तत्व नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा असीमित बजट। इसके बाद सोलह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, जनसंपर्क में आर ओ आई का संक्षिप्त रूप क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, यानी निवेश पर प्रतिफल। इसके बाद सत्रह नंबर क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, प्रस्तावित Delhi Varanasi high speed rail परियोजना के तहत कौन सा शहर हाई स्पीड रेल कॉरिडोर द्वारा दिल्ली से जुड़ा होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा वाराणसी। इसके बाद अठारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन जनसंपर्क पेशेवरों द्वारा उपयोग किए जाने वाले संकट संचार उपकरण का एक उदाहरण है? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रेस प्रकाशनी। इसके बाद उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, जनसंपर्क में सी एस आर का संक्षिप्त रूप क्या है? तो सी एस आर का फुल फॉर्म हो जाएगा option B corporate social responsibility. इसके बाद ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन देखते हैं, पत्रकारों और मीडिया आउटलेट्स के साथ संबंध बनाने और बनाए रखने की प्रक्रिया को कहा जाता है। तो इसका आंसर होगा मीडिया रिलेशंस। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स ट्वेंटी वन, निम्नलिखित में से कौन सा प्रभावी जनसंपर्क संदेश की विशेषता नहीं है? तो इसका आंसर होगा एक्सक्लूसिविटी। इसके बाद ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन, एक प्रेस किट में आमतौर पर शामिल होते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा मीडिया पूछताछ के लिए संपर्क जानकारी। इसके बाद ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन, सार्वजनिक संबंधों का मुख्य लक्ष्य क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रतिष्ठा में वृद्धि और संबंधों का निर्माण। इसके बाद ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन देखेंगे, जनसंपर्क में प्रवक्ताओं के लिए मीडिया प्रशिक्षण का प्राथमिक लक्ष्य क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रमुख संदेशों को प्रभावी ढंग से संवाद करने और साक्षात्कार को संभालने के लिए। इसके बाद ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सामान्य जनसंपर्क उद्देश्य नहीं है? इसका आंसर होगा ग्राहक संतुष्टि में कमी।
इसके बाद 26 नंबर क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, मालगाड़ियों के स्वागत, छटाई और सुधार के लिए यार्ड को कहा जाता है, तो इसका आंसर होगा मार्शलिंग यार्ड। इसके बाद 27 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक संकट संचार रणनीति का एक उदाहरण है? तो इसका आंसर होगा हितधारकों के साथ खुले और पारदर्शी रूप से संवाद करना। इसके बाद 28 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, वह कौन सा समाचार पत्र था जिसका संपादन महात्मा गांधी ने वर्ष 1919 में किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा इंडियन ओपिनियन। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं 29, भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद किससे जुड़े थे? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा द सर्च लाइट। इसके बाद 30 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा एक सामान्य मीट्रिक नहीं है जिसका उपयोग जनसंपर्क अभियान की सफलता को मापने के लिए किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ग्राहक जीवन काल मूल्य। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन सा जनसंपर्क प्रक्रिया में एक विशिष्ट कदम नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा बाजार अनुसंधान का संचालन। इसके बाद 32 नंबर क्वेश्चन देखेंगे फ्रेंड्स, प्रथम प्रेस आयोग की प्रमुख सिफारिशों में से एक थी, तो इसका आंसर होगा भारत के समाचार पत्र पंजीयन कार्यालय की स्थापना। इसके बाद 33 नंबर क्वेश्चन, मीडिया ग्रंथों को माना जाता है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी गतिशील। इसके बाद 34 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, प्रथम भारतीय भाषाई समाचार पत्र कौन था? तो इसका आंसर होगा दिग्दर्शन। इसके बाद 35 नंबर क्वेश्चन, सनसनीखेज अक्सर गैर जिम्मेदार पत्रकारिता की पहचान की जाती है, तो इसका आंसर होगा येलो जर्नलिज्म। इसके बाद 36 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा प्रिंट मीडिया संपादन का हिस्सा नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन 37 नंबर, निविदा आमतौर पर मुद्रित होनी चाहिए, तो इसका आंसर हो जाएगा 6 पॉइंट फॉन्ट साइज। इसके बाद 38 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, सार्वजनिक संबंधों में प्रेस कॉन्फ्रेंस का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? तो इसका आंसर होगा पत्रकारों को जानकारी और प्रश्नों के लिए अवसर प्रदान करना। इसके बाद 39 नंबर क्वेश्चन, ए क्लास सिटी के रेलवे स्टेशन पर व्यावसायिक फिल्म की शूटिंग करने के लिए कितने लाइसेंस फीस ली जाएगी? तो इसका आंसर हो जाएगा इक्याई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, एक लाख रुपए कैलेंडर दिवस।
ठीक है, इसके बाद 40 नंबर क्वेश्चन, सामान्यतः प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कारक किसे कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा जोहान्स गुटेनबर्ग। इसके बाद 41 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, अखबार, पत्रिका और ऑनलाइन पत्रकारिता, साहित्य और संगीत रचना में उपलब्धियों के लिए कौन सा पुरस्कार है? तो इसका आंसर होगा रमन मैग्सेसे पुरस्कार। इसके बाद 42 नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा संगठन भारतीय प्रेस के केंद्रीय संगठन के रूप में कार्य करता है? तो इसका आंसर होगा इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी। इसके बाद 43 number question, vernacular press act क्या है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ब्रिटिश भारत में भारतीय प्रेस की स्वतंत्रता को कम करने और ब्रिटिश नीतियों के प्रति आलोचना की अभिव्यक्ति को रोकने के लिए इसे अधिनियमित किया गया था। इसके बाद 44 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, कौन सा भारतीय राज्य देश का पहला पूर्णतः सौर ऊर्जा संचालित रेलवे स्टेशन का घर है? तो इसका आंसर होगा महाराष्ट्र। इसके बाद अगला क्वेश्चन, टीआरपी का फुल फॉर्म। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, टेलीविज़न रेटिंग अंक। इसके बाद 46 नंबर, गृह मंत्रालय और राष्ट्रपति सचिवालय द्वारा जारी वरीयता वारंट में कौन भारत के मुख्य न्यायाधीश से ऊपर है? तो इसका आंसर हो जाएगा पूर्व राष्ट्रपति, राज्यों के राज्यपाल। 47 नंबर क्वेश्चन, दुनिया का पहला पूर्णतः इलेक्ट्रिक फोटोग्राफिक स्टूडियो कहाँ खोला गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा दुनिया का पहला पूर्णतः इलेक्ट्रिक फोटोग्राफी स्टूडियो कब खोला गया? तो इसका आंसर होगा 1877। इसके बाद 48 नंबर क्वेश्चन, गृह मंत्रालय और राष्ट्रपति सचिवालय द्वारा जारी वरीयता वारंट में मुख्य चुनाव आयुक्त से ऊपर कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी और सी दोनों, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश, राज्यों के राज्यपाल। इसके बाद 49, फोटोग्राफी शब्द किसने गढ़ा? तो इसका आंसर हो जाएगा सर जॉन हर्शेल ने। अगला क्वेश्चन 50 नंबर, फोटॉन क्या है? तो इसका आंसर होगा प्रकाश ऊर्जा का एक कण है फोटॉन। इसके बाद 51 नंबर क्वेश्चन, रोजर फेंटन किस लिए प्रसिद्ध थे? तो इसका आंसर हो जाएगा युद्ध फोटोग्राफी, रॉयल फोटोग्राफी सोसाइटी की स्थापना के लिए। इसके बाद 52 नंबर क्वेश्चन, सार्वजनिक संबंधों में संकट संचार टीम का उद्देश्य क्या है? तो इसका आंसर होगा संभावित संकटों का प्रभावी ढंग से जवाब देने के लिए। इसके बाद 53 नंबर क्वेश्चन, रेलवे में फिल्मों के निर्माण के लिए सीपीआरओ की शक्तियां हैं, तो इसका आंसर होगा प्रति वर्ष 25 लाख तक। इसके बाद 54 नंबर क्वेश्चन, किसी समाचार पत्र या पत्रिका के मुख्य पृष्ठ के शीर्ष पर बड़े अक्षर में लिखा गया नाम कहलाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा मास्ट हेड। इसके बाद 55 नंबर क्वेश्चन, जिन स्टेशनों पर कोई सिग्नल नहीं होता है उन्हें क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा क्रॉसिंग स्टेशन। इसके बाद 56 नंबर क्वेश्चन, सामान्य रेलवे विज्ञापनों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन सी, असाधारण मामलों में इन्हें सीपीआरओ की मंजूरी के साथ गैर डीएवी दरों पर डीएवीपी दरों पर जारी किया जा सकता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन 57, सीपीआरओ द्वारा तदर्थ प्रकाशनों को विज्ञापन जारी करने की वार्षिक मौद्रिक सीमा क्या है? तो इसका आंसर होगा 2 लाख। इसके बाद 58 नंबर क्वेश्चन, पीआर मैनुअल के अनुसार पैनल में शामिल की जा सकने वाली विज्ञापनों एजेंसियों की अधिकतम संख्या कितनी है? तो इसका आंसर होगा 6। इसके बाद 59 नंबर क्वेश्चन, पीआर मैनुअल के अनुसार पैनल में शामिल की जा सकने वाली विज्ञापन एजेंसियों की न्यूनतम संख्या कितनी है? तो इसका आंसर हो जाएगा 2। इसके बाद 60 नंबर क्वेश्चन, यदि कोई भारतीय पत्रकार किसी पेशेवर उपकरण के माध्यम से रेलवे स्टेशन पर स्टील या वीडियो शूटिंग करने का इरादा रखता है तो उस रेलवे स्टेशन से पूर्व अनुमति लेना होगा स्टेशन मास्टर से, ठीक है। इसके बाद 61 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा एक सामान्य जनसंपर्क उपकरण नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा विज्ञापन। इसके बाद 62 नंबर क्वेश्चन, भारत में सबसे पुराना मौजूदा समाचार पत्र कौन सा है? तो इसका आंसर होगा बॉम्बे समाचार। इसके बाद 63 नंबर क्वेश्चन, भारतीय समाचार पत्र द स्टेट्समैन के संस्थापक कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा रॉबर्ट नाइट। इसके बाद 64 नंबर क्वेश्चन, कौन सा भारतीय समाचार पत्र सामाजिक न्याय और मानवाधिकारों पर अपने रुख के लिए जाना जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा इंडियन एक्सप्रेस। इसके बाद 65 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, समाचार पत्र अमृत बाजार पत्रिका किस भाषा में प्रकाशित हुआ था? तो इसका आंसर होगा बंगाली। इसके बाद 66 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, रेलवे स्टेशनों पर मुफ्त वाईफाई सेवाएं प्रदान करने के उद्देश्य से भारतीय रेलवे की पहल का नाम क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा रेल वायर। इसके बाद 67 नंबर क्वेश्चन, ट्विटर पर किसी ट्वीट के लिए वर्ण सीमा क्या है? तो इसका आंसर होगा 280 अक्षर। इसके बाद 68 नंबर क्वेश्चन, ट्विटर की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा 2006 में। अब उसको ट्विटर का नाम चेंज करके यक्स हो गया है। इसके बाद 69 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा व्हाट्सअप।
इसके बाद सत्तर नंबर क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, लिंक्ड इन पोस्ट की अधिकतम लंबाई क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा अनलिमिटेड। इसके बाद इकहत्तर नंबर क्वेश्चन देखेंगे फ्रेंड्स, ट्विटर और इंस्टाग्राम जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हैशटैग का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? तो इसका आंसर होगा पोस्ट को खोजने योग्य बनाना और सामग्री को वर्गीकृत करना। इसके बाद सेवेंटी टू नंबर क्वेश्चन, ट्विटर पर डीएम का संक्षिप्त रूप क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा डायरेक्ट मैसेज। इसके बाद सेवेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन देखेंगे, कौन सा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म अपने गायब हो जाने वाले फोटो और वीडियो फीचर के लिए जाना जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा स्नैपचैट। इसके बाद सेवेंटी फोर नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक जनसं जनसंपर्क अभियान का एक विशिष्ट लक्ष्य नहीं है? तो इसका आंसर होगा कर्मचारी मनोबल में कमी। इसके बाद सेवेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन, संपादकों की टीम का प्रमुख कौन है? तो इसका आंसर होगा मुख्य संपादक। इसके बाद सेवेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन देखेंगे फ्रेंड्स, जनसंपर्क में प्रभावशाली संबंधों का प्राथमिक लक्ष्य क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा ब्रांड संदेश को बढ़ाने के लिए प्रमुख प्रभावितों के साथ संबंध बनाने के लिए। इसके बाद सेवेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन, प्रभागों और पर मीडिया प्रबंधन का मुख्य वास्तुकार कौन होगा? तो इसका आंसर होगा डीआरएम। इसके बाद सेवेंटी एट नंबर क्वेश्चन, सार्वजनिक संबंधों में संकट प्रबंधन में शामिल है? तो इसका आंसर हो जाएगा समस्या को सक्रिय रूप से संबोधित करना और प्रभावी ढंग से संवाद करना। इसके बाद सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन, भारतीय संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो ये सबको मालूम होना चाहिए, बाबा भीम साहब भीमराव अंबेडकर। इसके बाद एट्टी नंबर क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा भाग मौलिक अधिकारों से संबंधित है? तो इसका आंसर होगा पार्ट थ्री। इसके बाद एट्टी वन नंबर क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, भारतीय रेलवे पर टिकटिंग और आरक्षण प्रणाली की दक्षता में सुधार के लिए कौन सी तकनीक शुरू की जा रही है? तो इसका आंसर हो जाएगा friends QR code, quick response code. इसके बाद एट्टी टू नंबर क्वेश्चन, रेलों पर लगाई जाने वाली गैर संक्षारक सामग्री से बनी होती है? तो इसका आंसर होगा लाल लाल oxide plus zinc chloride bituminous emulsion. इसके बाद 83 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति की नियुक्ति और पद से हटाने से संबंधित है? तो अनुच्छेद पचहत्तर।
इसके बाद 84 नंबर क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस संशोधन द्वारा मौलिक कर्तव्य सम्मिलित किए गए? तो इसका आंसर होगा बयालीसवां संविधान संशोधन। इसके बाद 85 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा आंतरिक जनसंपर्क का एक उदाहरण है? तो इसका आंसर होगा कंपनियों की नीतियों के बारे में कर्मचारियों के साथ संवाद करना। इसके बाद 86 नंबर क्वेश्चन, भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य निहित हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ग्यारह। इसके बाद अगला क्वेश्चन 87 नंबर देखते हैं फ्रेंड्स, जोनल रेलवे की आईएनएस मान्यता प्राप्त विज्ञापन एजेंसियों के पैनल को इसकी मंजूरी मिलना चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा जीएम। 88 नंबर क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, आसपास कोई फोटोग्राफी या वीडियोग्राफी नहीं की जाएगी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लोकोमोटिव चलाना, ट्रेन की छत। इसके बाद 89 नंबर क्वेश्चन, भारतीय रेलवे पर माल परिवहन की दक्षता बढ़ाने के लिए कौन सी तकनीक लागू की जा रही है? तो इसका आंसर हो जाएगा डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर। इसके बाद 90 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, उन्नत सिग्नलिंग प्रणालियों के उपयोग के माध्यम से ट्रेन संचालन की सुरक्षा में सुधार करने की भारतीय रेलवे की पहल का क्या नाम है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ट्रेन सुरक्षा एवं चेतावनी प्रणाली। इसके बाद 91 नंबर क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, टेस्ला इंक के सीईओ कौन है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, एलन मस्क। इसके बाद 92 नंबर क्वेश्चन, 2023 में नोबेल शांति पुरस्कार किसने जीता? तो इसका आंसर हो जाएगा संयुक्त राष्ट्र विश्व खाद्य कार्यक्रम W F P. 93 number question, निम्नलिखित में से कौन ब्रिक्स संघ का सदस्य नहीं है? तो जापान। इसके बाद 94 नंबर, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कहाँ है? तो कैनबरा, ऑप्शन सी। इसके बाद 95 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में किस भारतीय राज्य ने यूनिवर्सल बेसिक इनकम यूबीआई योजना लागू करने की घोषणा की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। इसके बाद 96 नंबर, भारत के किस राज्य को पांच नदियों की भूमि के नाम से जाना जाता है? तो पंजाब को। Option A is the correct answer. Next question 97, 2022 में फीफा पुरुष विश्व कप किसने जीता? तो इसका आंसर होगा अर्जेंटीना। इसके बाद 98 नंबर क्वेश्चन, कौन सा भारतीय शहर गुलाबी शहर के नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए जयपुर। इसके बाद 99 नंबर क्वेश्चन, किस ग्रह को लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर होगा मार्स, मंगल ग्रह। इसके बाद 100 नंबर क्वेश्चन, जापान की मुद्रा क्या है? तो yen. Option B is the correct answer. Next question 101 number, राजभाषा नगर राजभाषा कार्यान्वयन समिति की बैठकों की आवधिकता क्या है? तो इसका आंसर होगा छः महीने में। इसके बाद 102 नंबर क्वेश्चन, राजभाषा नियम उन्नीस सौ छिहत्तर संपूर्ण भारत पर लागू है सिवाय एक राज्य को छोड़कर, वो कौन सा राज्य है? तो इसका आंसर होगा तमिलनाडु। इसके बाद 103 नंबर क्वेश्चन, रेल यात्रा वृत्तांत पुरस्कार के तहत दी जाने वाली राशि कितनी है? तो आठ हज़ार। इसके बाद 104 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, अंशकालिक हिंदी पुस्तकपाल को दिए जाने वाले मानदेय की राशि क्या है? तो इसका आंसर होगा प्रति माह पाँच सौ रुपये। इसके बाद 105 नंबर क्वेश्चन, राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ में कितनी धाराएं हैं? तो कुल नौ धाराएं हैं। इसके बाद 106 नंबर क्वेश्चन, राजभाषा कार्यान्वयन समिति की बैठकों की आवधिकता क्या है? तो तीन महीने में एक बार। इसके बाद 107 नंबर क्वेश्चन, संसदीय राजभाषा समिति में कितने सदस्य होते हैं? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा तीस। 108 नंबर क्वेश्चन, अखिल रेल हिंदी वाक प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार के लिए दी जाने वाली राशि कितनी है? तो इसका आंसर होगा पाँच हज़ार। इसके बाद 109 नंबर क्वेश्चन, दक्षिण पश्चिम रेलवे के मुख्य राजभाषा अधिकारी कौन है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी पीसीएसओ, प्रधान मुख्य संरक्षा अधिकारी। एंड लास्ट 110 नंबर क्वेश्चन, राजभाषा संकल्प कब प्रकाशित किया गया था? तो इसका आंसर होगा उन्नीस सौ अड़सठ। फ्रेंड, आशा करता हूँ ये आपके आने वाले एग्जाम के लिए फ़ायदेमंद साबित हो। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।